मेरे मन में विचार स्वयम नहीं आते लिखक स्वामी विवेकानन परिवराजक मुझे बहुत से लोग मिलते हैं और कहते हैं गुरुजी मैं हर रोज ध्यान में बैठता हूँ एक घंटा सुभः और एक घंटा शाम को परन्तु मेरा मन पूरे एक घंटे में कूल मिलाकर पांच से साथ मिनिट ही टिक पाता है बाकी समय तो मन में कुछ नकुछ सांसारिक विचार ही आते रहते है मैं उन्हें रोग नहीं पाता मैं क्या करूँ तो मैं उन्हें कहता हूँ कि इस बात का बहुत लंबे समय तक अभियास करे कि मेरे मन में विचार स्वयम नहीं आते मैं ही विचार लाता हूँ हजारो बार इस बात को अपने मन में दोराए कि मेरा मन जड़ है वह स्वयम कोई विचार नहीं लाता मैं चेतन आत्मा हूँ मैं ही विचार लाता हूँ मेरी इच्छा और प्रयद्न के बिना मेरे मन में कोई विचार उत्पन नहीं हो सकता। इस प्रकार से लंबे समय अर्थात वर्षों तक चिंतन मनन करने से इस बात को दोहराने से मन में यह बात बैठ जाएगी कि मैं ही विचार लाता हूँ। अब मैं संसारिक विचार अपने मन में नहीं उठाऊंगा। अब मैं केवल इश्वर का ही विचार अपने मन में लाऊंगा। इतना लंबा अभ्यास करके फिर आपको विचारों को रोकने में सफलता मिलेगी। इसके लिए संसार से वैराग यहोना आवशक है। जब तक संसार की वस्तों में ही राग और कहीं द्वेश बना रहेगा, तब तक कोई भी व्यक्ति विचारों को नहीं रोक सकता। राग और द्वेश के कारण उसके मन में विचार उठते ही रहेंगे। इसलिए पहले वेरागे को प्राप्ट करें। अर्थात, संसार की वस्तों में जो आपको राग और द्वेश है, पहले उस राग और द्वेश को दीरे दीरे कम करते जाए। जितना जितना आपका राग द्वेश कम होता जाएगा, उतना उतना आपका वेरागे बढ़ता जाएगा, और उतना ही आप विचारों को रोक जैसे तालाप के हिलते हुए पानी में आप अपना चेहरा नहीं देख सकते, यदि तालाप का पानी शान्थ हो जाए तब आप उस शान्थ पानी में अपना चेहरा देख सकते है। उसी प्रकार से जब तक आपका मन सांसारिक वस्तुओं के रागद्वेश से प्रभावित रहेगा, तब तक रागद्वेश के कारण आपके मन में चंचलता उत्पन्न होती रहेगी। उस चंचलता के होते हुए आपको अपने मन में आत्मा परमात्मा की अनुभूती नहीं हो पाएगी। जब वईराग्य और अभ्यास के कारण आपका मन शांत हो जाएगा तभी आत्मा परमात्मा के दर्शन आपको आपके मन में होंगे। अन्यथा नहीं कोई व्यक्ती दो-चार मेहने में डॉक्टर नहीं बन जाता। एक अच्छा डॉक्टर बनने के लिए 30-40 वर्ष तक लगातार मेहनत करनी पड़ती है। ऐसे ही योगी बनने में भी लंबा समय लगेगा। इसलिए यदि आपका मन ध्यान में नहीं टिकता तो चिन्ता न करे। उदास न हो, निराश न हो, वैराग्य को बढ़ाते रहे और लंबे समय तक लगातार अभ्यास करते रहे। निश्चित ही एक दिन सफलता मिलेगी। निदेशक दर्शन योग महाविद्याले रोजड गुजराद